भारत की लोक गाथाओं में है कि सुकरात की शिष्ष परंपरा के मनीशी अरस्तु ने अपने शिष्ष सिकंदर को भारत से गीता ग्यानी गुरू लाने का निर्देश दिया था गीता के ही ये केश्वरवात को विश्व की विविद भाषाओं में मूसा, ईसा तथा अनेक सूफी महात्माओं ने फैलाया भाषांतर होने से ये प्रिथक प्रिथक प्रतीत होते हैं किन्तु से धान्त गीता के ही है अतह गीता मानव मात्र का अतर के धर्म शास्त्र है गीता के दसियों हजार अनुवादों के बीच दैदिक प्यमान इस व्याख्या के आलोक में आप सब परमश्रे के साधक बने ओम श्री परमात्मने नमः यथार्थ गीता श्रीमत भगवत गीता अथ शष्ठो ध्याया संसार में धर्म के नाम पर रीति रिवाज, पूजा पधतियों, संप्रदायों का बाहुल्य होने पर कुरीतियों का शमन करके एक इश्वर की स्थापना एवम उसकी प्राप्तिकी प्रक्रिया को प्रशस्त करने के लिए किसी महापुरुष का आविरभा होता है क्रियाओं को छोड़ कर बैठ जाने और ज्ञानी कहलाने की रोड़ी कृष्ण काल में अत्यंत व्यापक थी इसलिए इस अध्याय के प्रारंब में ही योगेश्वर श्री कृष्ण ने इस प्रशन को चौथी बार स्वयम उठाया कि ज्ञानी योग तथा निश्काम कर्म योग दोनों के अनुसार कर्म करना ही होगा श्री भगवान वाच अनाश्रिता कर्म फलं कार्यं कर्म करोतिया ससन्यासी चयोगी च न निरगनिर न चाक्रिया श्री कृष्ण महाराज बोले अर्जुन कर्म फल के आश्रे से रहित होकर अर्थात कर्म करते समय किसी प्रकार की कामना न रखते हुए जो कारियम कर्म करने योग्य प्रक्रिया विशेश को करता है वही सन्यासी है वही योगी है केवल अगनी को त्यागने वाला तथा केवल क्रिया को त्यागने वाला न सन्यासी है न योगी क्रियाएं बहुत सी हैं उन में से कारियम कर्म करने योग्य क्रिया नियत कर्म निरधारित की हुई कोई क्रिया विशेश है वो है यग्य की प्रक्रिया जिसका शुद्ध अर्थ है आराधना जो आराध्य देव में प्रवेश दिला देने वाली विद्विशेश है उसको कारी रूप देना कर्म है जो उसे करता है वही सन्यासी है वही योगी होता है केवल अगनी को त्यागने वाला के हम अगनी नहीं जूते या कर्म त्यागने वाला कि मेरे लिए कर्म है ही नहीं मैं तो आत्म ग्यानी हूँ केवल ऐसा कहे और कर्म आरंभ ही न करे करने योगी क्रिया विशेश न करे तो वो न सन्यासी है न योगी इस पर और देखें इद्धि पांडव नईय सन्यस्त संकल्पो योगी भवति कष्चन अर्जुन जिसे सन्यास ऐसा कहते हैं उसी को तु योग जान क्योंके संकल्पों का त्याग किये बिना कोई भी पुरुष योगी नहीं होता अर्थात कामनाओं का त्याग दोनों ही मार्गियों के लिए आवश्यक है तब तो सरल है कि कहते हैं कि हम संकल्प नहीं करते और हो गए योगी सन्यासी श्री कृष्चन कहते हैं ऐसा कदा भी नहीं है योग पर आरूड होने की इच्छा वाले मननशील पुरुष के लिए योग की प्राप्ती में कर्म करना ही कारण है और योग का अनुष्ठान करते करते जब वो परिडाम देने की अवस्था में आ जाए उस योगा रूडता में शमह कारणम उच्यते संपूरों संकल्पों का अभाव कारण है इस से पहले संकल्प पिंड नहीं छोडते और योगा रूड़स्त दूच्यते जिस काल में पुरुष्ण न तो इंद्रियों के भोगों में आ सक्त होता है और न कर्मों में ही आ सक्त है योग की परिपक्ववा वस्था में पहुंच जाने पर आगे कर्म करके डूने के से अता नियत कर्म आराधना की आवशक्ता नहीं रह जाती इसलिए वो कर्मों में भी आ सक्त नहीं है उस काल में सर्वसंकल्प सन्यासी सर्वसंकल्पों का अभाव है वही सन्यास है वही योगा रूड़ता है रास्ते में सन्यास नाम की कोई वस्तु नहीं है अर्जुन, मनुष्य को चाहिए कि अपने द्वारा अपना उद्धार करें अपने आत्मा को अधोगति में न पहुँचावे क्योंकि वो जीवात्मा स्वयम ही अपना मित्र है और यही अपना शत्रु भी है कभी यह शत्रु होता है और कभ मित्र इस पर कहते हैं बंधुरात्मात्मनस्तस्य येनात्मईवात्मनाजितः अनात्मनस्तु शत्रुत्वे बरतेतात्मईवशत्रुवत जिस जीवात्मा द्वारा मन और इंद्रियों सहित शरीर् जीटा हुआ है उसके लिए उसी का जीवात्मा मित्र है और जिसके द्वारा मन और इंद्रियां सहित शरीर नहीं जीता गया है, उसके लिए वो स्वयम शत्रता में बरतता है, इन दोशलोकों में श्री कृष्ण एक ही बात कहते हैं, कि अपने द्वारा अपने आत्मा का उद्धार करें, उसे अधुगती में न पहुँचाएं, क्यूंकि आत्मा ही मित्र है, स पर्म कल्यान करने वाला होता है, और जिसके द्वारा मनसहित इंद्रियां नहीं जीती गई है, उसके लिए उसी का आत्मा शत्रु बनकर शत्रु में बरतता है, नीच योनियों और यातनाओं की और ले जाता है, प्राया लोग कहते हैं, मैं तो आत्मा हूँ, गीता में लि शाश्वत है और वो आत्मा मुझ में है यह वे गीता की इन पंक्तियों पर ध्यान नहीं देते कि आत्मा अधोगति में भी जाता है आत्मा का उधार भी होता है जिसके लिए कारियम कर्म करने योगी प्रक्रिया बताई गई है अब अनुकूल आत्मा के लक्षण देखें जितात्मनह प्रशान्तस्य परमात्मा समाहित शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा माना पमानयो सर्दी गर्मी सुख दुख और मान अपमान में जिसके अंतह करण की वृत्तियां भली प्रकार शान्त है ऐसे स्वाधीन आत्मा वाले पुरुष में परमात्मा सदई विस्थित है कभी विलग नहीं होता जितात्मा अर्थात जिसने मन सहित इंद्रियों को जीत लिया है वृत्ति परम शान्ति में प्रवाहित हो गई है यही आत्मा के उद्धार की अवस्था है आगे कहते हैं जिसका अंतह करण ज्ञान विज्ञान से त्रिप्त है जिसकी इस्थित अचल, स्थिर और विकार रहित है जिसने इंद्रियों को विशेश रूप से जीत लिया है जिसकी द्रिष्ट में मिट्टी, पत्थर और सुवर्ण एक समान है ऐसा योगी युक्त कहा जाता है युक्त का अर्थ है योग से संग्युक्त ये योग की पराकाष्टा है जिसे योगेश्वर पाँचवे अध्याय में श्लोक साथ से बारा तक अभी चित्रित करा है परमतत्व परमात्मा का साक्षातकार और उसके साथ होने वाली जानकारी ज्यान है एक इंच भी इष्ट से दूरी है जानने की इच्छा बनी है तब तक वो अग्यानी है वो प्रेरक कैसे सर्वव्याब्त है कैसे प्रेरना देता है कैसे अनेक आत्माओं का एक साथ पत्प्रदर्शन करता है कैसे वो भूत भविश्य और वर्तमान का ग्याता है उस प्रेरक इष्ट की कारे प्रणाली का ज्ञान ही विज्ञान है जब से हिर्दय में इष्ट का आविर्भाव होता है उसी दिन से वो निर्देश देने लगता है किन्तु प्रारंब में साधक समझ नहीं पाता पराकाष्ठा काल में ही योगी उनकी आंतरिक कारे प्रणाली को पूर्णता समझ पाता है यही समझ विज्ञान है योगारूर अत्वा युक्त पुरुष का अंता करण ज्ञान विज्ञान से त्रिप्त रहता है इसी प्रकार योग युक्त पुरुष की स्थिति का निरूपण करते हुए योगेश्वार शिरी कृष्ण पुना कहते हैं सुर्हिन मित्रार युदासीन मध्यस्थद्वेश्य बन्धुशू साधुश्वपिचपापेशू समबुद्धिर्विशिश्यति प्राप्ति के पश्चात महापुरुष समदर्शी और समवर्ति होता है। जैसे पिछले श्लोक में उन्होंने बताया कि जो पूर्ण ग्याता या पंडित है वो विद्या विने संपन ब्रामण में, चांडाल में, गाय कुत्ता हाथी में समान द्रिश्टि वाला होता है। उसी का पूरक ये श्लोक है। वो हिर्दय से सहायता करने वाले सहिर्दय, मित्र, बैरी, उदासीन, द्वेशी, बंधुगणों, धर्मात्मा तथा पापियों में भी समान द्रिश्टि वाला योग-युक्त पुरुष अतिश्रेष्ट है। वो उनके कारियों पर द्रिश्टि नहीं डालता, बलके उनके भीतर आत्मा के संचार पर ही उसकी द्रिश्टि पढ़ती है। इन सब में वो केवल इतना अंतर देखता है कि कोई कुछ नीचे की सीड़ी पर खड़ा है तो कोई निर्मलता के समी, किन्तु वो ख्षमता सब में है। यहां योग युक्त के लक्षन पुना दोराये गए। कोई योग युक्त कैसे बनता है, वो कैसे यग्य करता है, यग्स्थली कैसी हो, आसन कैसा हो, उस समय कैसे बैठा जाए, करता के द्वारा पालन किये जाने वाले नियम, अहार विहार, सोने जागने का सैयम, तथा कर् योगेश्वर शिरी कृष्ट ने अगले पाँच लोकों में प्रकाश डाला जिससे आप भी उस यग्य को संपन्न कर सके अध्याय तीन में उन्होंने यग्य का नाम लिया और बताया कि यग्य की प्रक्रिया ही वो नियत कर्म है अध्याई चारमें उन्होंने यगय का स्वरूप विस्तार से बताया जिसमें प्राण का अपान में हवन, अपान का प्राण में हवन प्राण अपान की गति रोक कर मन का निरोध इत्यादी किया जाता है सब मिलाकर यगय का शुद्ध अर्थ है आराधना तथा उस आराध्य देव तक की दूरी तै कराने वाली प्रक्रिया जिस पर पाँचवे अध्याय में भी कहा किन्तु उसके लिए आसन भूमि करने की विधि इत्यादि का चित्रन शेश था उसी पर योगेश्वर श्री कृष्णी यहां प्रकाश डालते है एकाकियत चित्तात्मा निराशीर परिक्रः चित्त को जीतने में लगा हुआ योगी मन इंद्रियों और शरीर को वश में रखकर वासना और संग्रह रहित होकर एकांत स्थान में अकेले ही चित्त को आत्मों पलब्धि कराने वाली योग क्रिया में लगावे उसके लिए स्थान कैसा हो आसन कैसा रहे शुचव देशे प्रतिष्ठाप्य स्थिरमासन मात्मना नात्युच्षितम नाति नीचम चैलाजिनकुषोत्तरम शुद्ध भूमी में कुष म्रिगच्षाल वस्त्र अत्वा इससे उत्तरोत्तर रेश्मी उनी तक्त कुछ भी बिच्षा कर अपने आसन को नाति उंचा ना नीचा स्थिर स्थापित करें शुद्ध भूमी का तात्परे उसके जाडने बुहारने सफाई करने से जमीन पर कुछ बिच्षा लेना चाहिए चाहे म्रिगच्षाल हो या चटाई अत्वा कोई भी वस्त्र तख्त जो भी उपलब्ध हो कोई एक वस्तु बिच्षा लेना चाहिए आसन हिलने डुलने वाला ना हो न जमीन से बहुत उंचा हो और न एकदम नीचा वोज्य महराज जी लगभग पाँच इंच उंचे आसन पर बैठते थे एक बार भाविकों ने लगभग एक फीट उंचा संगमरमर का एक तक्त मंगा दिया महराज जी एक दिन तो बैठे फिर बोले नहीं हो बहुत उंचा हो गया उंचे नहीं बैठे के चाहि साथ होगे अभिमान होई जावा करत है नीचे हूँ न बैठे के चाहि हींता आवत है अपने से घ्रना आवत है बस उसको उठवाया और जंगल में एक बगीचा था वहां रखवा दिया वहां न कभी महराज जाते थे और न अब ही कोई जाता है ये था उन महापुरुष का क्रियात्मक शिक्षन इसी प्रकार साधक के लिए भी बहुत उंचा असन नहीं होना चाहिए नहीं तो भजन पूर्ती बाद में होगी आंकार पहले चड़ बैठेगा इसके पश्चाद तत्रई का ग्रम्मन क्रित्वा यतचित्तेंद्रियक्रियः उपविश्यासने युंजा योगमात्म विशुद्धएर उस आसन पर बैठकर बैठकर ये ध्यान करने का विधान है मन को एकाग्र करके चित्त और इंद्रियों को क्रियाओं को वश में रखते हुए अंता करण की शुद्धी के लिए योगा अभ्यास करें अब बैठने का तरीका बताते हैं समंकाय शिरो ग्रीवं धारयन चलं स्थिरह संप्रेक्षनासिका ग्रम्सों दिशश्चानवलो कयं शरीर गर्दन और शिर को सीधा अचल स्थिर करके जैसे कोई पटरी खड़ी कर दी गई हो इस प्रकार सीधा द्रिण होकर बैठ जाए और अपनी नासिका के अग्रभाग को देख कर नासिका की नोक देखते रहने का निर्देश नहीं है बलके सीधे बैठने पर नाक के सामने जहां द्रिष्टी पड़ती है वहां द्रिष्टी रहे दाहिने बाए देखते रहने की चंचलता न रहे अन्य दिशाओं को न देखता हुआ स्थिर होकर बैठे और प्रशान्तात्मा विगत भी ब्रह्मचर्य व्रत में इस्थित होकर प्राया लोग कहते हैं कि जननेंद्रिय का संयम ब्रह्मचर्य है किन्तु महापुरुषों की अन्भूती है कि मन से विश्यों का स्मरण करके आखों से वैसे द्रिश्य देखकर, त्वचा से स्पर्ष कर, कानों से विश्यो तेजक शब्द सुनकर, जननेंद्रिय सैयं संभव नहीं है ब्रह्मचारी का वास्त्वी कर्थ है ब्रह्म आचरती सब्रह्मचारी ब्रह्म का आचरण है नियत कर्म, यग्य की प्रक्रिया, जिसे करने वाले यांति ब्रह्म सनातनम, सनातन ब्रह्म में प्रवेश पा जाते हैं, इसे करते समय स्पर्शान कृत्वा बहिर बाहियान, बाहर के स्पर्श, मन और सभी इंद्रियों के स्पर्श बाहर ही त्याग कर, चित्त को ब्रह्म चिंतन में श्वास प्रश्वास में ध्यान में लगाना है मन ब्रह्म में लगा है तो बायस मरण कौन करे यदि बायस मरण होता है तो अभी मन लगा कहा विकार शरीर पर नहीं मन की तरंगों में रहता है मन ब्रह्मा चरण ने लगा है तो जननेंद्रिय सईयम ही नहीं सकलेंद्रिय सईयम تक स्वाभाविक हो जाता है अता है ब्रह्म के आचरण में स्थित रहकर भयए रहित और अच्छी प्रकार शांत अनतह करणवाला मन को सईयत रखते हुए मुझमें लगे हुए चित से युक्त मेरे परायण होकर स्थित हो ऐसा करने का परिणाम क्या होगा युन्जन्नेवं सदात्मानं योगी नियतमानसह इस प्रकार अपने आपको निरंतर उसी चिंतन में लगाता हुआ सैयत मनवाला योगी मेरे में स्थित रूपी पराकाश्ठा वाली शान्ती को प्राप्त होता है इसलिए अपने को निरंतर कर्म में लगाए यहाँ ये प्रश्न पूर्ण प्राय है अगले दोश्रोकों में वे बताते हैं कि पर्मानंदवाली शान्ती के लिए शारीरिक सैयम, युकताहार, विहार भी आवश्यक है अर्जुन ये योग न तो बहुत खाने वाले का सिद्ध होता है और न बिल्कुल न खाने वाले का सिद्ध होता है न अत्यंत सोने वाले का और न अत्यंत जागने वाले का ही सिद्ध होता है तब किसका सिद्ध होता है युकताहार विहार अस्य युकत चेश्टस्य कर्मसू युकत स्वपनाव बोधस्य योगों भवति दुखःा दुखों का नाश करने वाला ये योग उचित आहार विहार कर्मों में उपियुकत चेश्टा और संतुलित शयन जागरन करने वाले का ही पूर्ण होता है अधिक भोजन करने से आलस्य निद्रा और प्रमाद घेरेंगे तब साधना नहीं होगी भोजन छोड़ देने से इंद्रिया खिर्ण हो जाएंगे अचल स्थिर बैठने के ख्षमता नहीं रहेगी पूजे महराजची कहते थे कि खुराक से डेड़ दो रोटी कम खाना चाहिए विहार अर्थात साधन के अनुकूल विच्रण कुछ परिश्रम भी करते रहना चाहिए कोई कारे ढूण लेना चाहिए अनिथा रक्त संचार शिथिल पर जाएगा रोग घेर लेंगे सोना और जागना आयू आहार और अभ्यास से घटता बढ़ता है महराजी कहा करते थे योगी को चार घंटे सोना चाहिए और अनवरत चिंतन में लगे रहना चाहिए हट करके न सोने वाले शीग्र पागल हो जाते हैं कर्मों में उप्युक्त चेश्टा भी हो अर्थात नियत कर्म आराधना के अनुरूप निरंतर प्रयत्न शील हो बाहे विश्यों का इस मरण न कर सदैव उसी में लगे रहने वाले का ही योग सिद्ध होता है साथ ही यदा विन्यतं चित्तं आत्मन्ये वावतिष्ठते निस्प्रुह सर्वकामेब्यो युक्त इत्युच्यते तदा इस प्रकार योग के अभ्यास से विशेश रूप से वश में किया हुआ चित्र जिस काल में परमात्मा में भली प्रकार स्थित हो जाता है विलीन सा हो जाता है उस काल में संपूर्ण कामनाओं से रहित हुआ पुरुश योग युक्त कहा जाता है अब विशेश जीते हुए चित्त के लक्षण क्या है जिस प्रकार वायु रहत स्थान में रखा गया दीपक चलायमान नहीं होता लौ सीधे उपर जाती है उसमें कमपन नहीं होता यही उपमा परमात्मा के ध्यान में लगे हुए योगी के जीते हुए चित्त की दी गई है दीपक तो उदारन मात्र है आजकल दीपक का प्रचलन शिथिल पढ़ रहा है अगर बत्ती ही जलाने पर धुआ सीधे उपर जाता है यति वायू में वेग ना हो यह योगी के जीते हुए चित्त का एक उदारन मात्र है अभी चित्त भले ही जीता गया है निरोध हो गया है किन्तु अभी चित्त है जब निरुद्ध चित्त का भी विलय हो जाता है तब कौन सी विभूती मिलती है देखें यत्रो परमते चित्तम निरुद्धम योग सेवया यत्रचैवात्मनात्मानम अश्यनात्मनितुश्यति जिस अवस्था में योग के अभ्यास से बिना अभ्यास के कभी निरोध नहीं होगा अतय योग अभ्यास से निरुद्ध हुआ चित्त भी उपराम हो जाता है विलय हो जाता है मिट जाता है उस अवस्था में आत्मना अपनी आत्मा के द्वारा आत्मानम परमात्मा को देखता हुआ आत्मनी एव अपने आत्मा में ही संतुष्ट अपनी ही आत्मा से होता है क्यूंकि प्राप्तिकाल में तो परमात्मा का साक्षात्कार होता है किन्तु दूसरे ही क्षण वो अपने ही आत्मा को उन शाश्वत इश्वरी विभूतियों से ओत प्रोत पाता है ब्रह्म, अजर, अमर, शाश्वत, अव्यक्त और अम्रित स्वरूप है तो इधर आत्मा भी अजर, अमर, शाश्वत, अव्यक्त और अम्रित स्वरूप है है तो किन्तु अचिंत्य भी है जब तक चित और चित की लहर है तब तक वो आपके उपभोग के लिए नहीं है चित का निरोध और निरुध चित के विले काल में परमात्मा का साक्षातकार होता है और दर्शन के ठीक दूसरे क्षन उन्हीं ईश्वरिये गुण धर्मों से युक्त ही अपने आत्मा को पाता है इसलिए वो अपने ही आत्मा में संतुष्ट होता है यही उसका स्वरूप है यही पराकाश्था है इसी का पूरक अगलाश लोग देखे सुखमात्यंतिकं यत्तत बुद्धिग्रायम अतींद्रियम वेतियत्रन चैवायम स्थितश्चलती तत्वता तथा इंद्रियों से अतीत केवल शुद्ध हुई सूख्षम बुद्धि द्वारा ग्रहन करने योग्य जो अनंत आनंद है उसको जिस अवस्था में अनुभव करता है और जिस अवस्था में स्थित हुआ योगी भगवत स्वरूप को तत्व से जानकर चलायमान नहीं होता सदैव उसी में प्रतिष्ठित रहता है परमेश्वर की प्राप्ति रूप जिस लाभ को पराकाश्था की शान्ति को प्राप्त कर उससे अधिक दूसरा कुछ भी लाब नहीं मानता और भगवत प्राप्ति रूप जिस अवस्था में स्थित हुआ योगी बड़े भारी दुख से भी चलायमान नहीं होता दुख का उसे भान भी नहीं होता क्योंकि भान करने वाला चित तो मिट गया इस प्रकार वो आत्यंतिक सुख है उसके मिलन का नाम योग है जिसे परमतत्व परमात्मा कहते हैं उसके मिलन का नाम योग है वो योग न उकताय हुए चित से निश्चे पूर्वक करना करता वे है धैर ये पूर्वक लगा रहने वाला ही योग में सफल होता है संकल्प प्रभवान कामान स्ट्यक्त्वा सर्वान शेशत मनसई वेंद्रिय ग्रामं विनियम्य समंतत इसलिए मनुष्य को चाहिए कि संकल्प से उत्पन होने वाली संपूर्ण कामनाओं को वासना और आसक्ति सहित सर्वता त्याग कर मन के द्वारा इंद्रियों के समुदाय को सब और से अच्छी प्रकार वश में करके शनई शनई रुपरमेद बुद्ध्या ध्रिति ग्रिहीत या क्रम क्रम से अभ्यास करता हुआ उपरामता को प्राप्त हो जाए चित का निरोध और क्रमशह विले हो जाए तदनंतर वो धैर्य युक्त बुद्धि द्वारा मन को परमाक्मा में स्थित करके अन्य कुछ भी चिंतन न करे निरंतर लग कर पाने का विधान है किन्तु आरंभ में मन लगता नहीं इस पर योगेश्वर कहते हैं यतो यतो निश्चरती मनश चंचलमस्थिरम ततस्ततो नियम्याईतद आत्मन्येव वशम्नयेद ये इस्थिर्न रहने वाला चंचलमन जिस जिस कारण से सांसारिक पदार्थों में विचरता है उस उस से रोक कर बारंबार अंतरात्मा में ही निरोध करे प्रायह लोग कहते हैं कि मन जहां भी जाता है जाने दो प्रकृती में ही तो जाएगा और प्रकृती भी उस ब्रह्म के ही अंतरगत है प्रकृती में विचरन करना ब्रह्म के बाहर नहीं है किन्तु श्री कृष्ण के अनुसारिय गलत है गीता में इन मानिताओं का किंचित भी स्थान नहीं श्री कृष्ण का कतन है कि मन जहां जहां जाए जिन माध्यम से जाए उन्ही माध्यम से रोक कर परमात्मा में ही लगावे मन का निरोध संभव है इस निरोध का परिणाम क्या होगा? जिसका मनपूर रुपेण शान्त है जो पाप से रहित है जिसका रजोगुण शान्त हो गया है ऐसे ब्रह्म से एकी भूत योगी को सर्वोत्तम आनन प्राप्त होता है जिससे उत्तम कुछ भी नहीं है इसी पर पुनेबल देते हैं युन्जन्नेवं सदात्मानम योगी विगतकलमशः पाप रहित योगी इस प्रकार आत्मा को निरंतर उस परमात्मा में लगाता हुआ सुख पूर्वक पर ब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति के अनन्त आनन्द की अनुभूति करता है वो ब्रह्म संस्पर्ष अर्थात ब्रह्म के स्पर्ष और प्रवेश के साथ अनन्त आनन्द का अनुभव करता है अता भजन अनिवार्य है इसी पर आगे कहते हैं सर्वभूतस्थमात्मानम सर्वभूतानिचात्मनी इक्षते योग युक्तात्मा सर्वत्र समदर्शनम योग के परिणाम से युक्तात्मा वाला सबमें संभाव से देखने वाला यूगी आत्मा को संपोर्न प्राणियों में व्याप्त देखता है और संपोर्न भूतों को आत्मा में ही प्रभाहित देखता है इस प्रकार देखने से लाब क्या है योमाम पश्यति सर्वत्र सर्वन्चमई पश्यति तस्याहम नप्रणश्यामी सचमे नप्रणश्यति जो पुरुष संपूर्ण भूतों में मुझ परमात्मा को देखता है व्याप्त देखता है और संपूर्ण भूतों को मुझ परमात्मा के ही अंतरगत देखता है उसके लिए मैं अद्रिश्य नहीं होता हूं और वो मेरे लिए अद्रिश्य नहीं होता ये प्रेरक का आमे साम मिलने सक्खे भाव है सामी पे मुक्ति है सर्वभूतस्थितं योमा भजत्य कत्वमास्थितह सर्वथा वर्तमानों पी सयोगी महिवर्तते जो पुरुष अनेकता से परे उपर युक्त एकत्व भाव से मुझ परमात्मा को भजता है वो योगी सब प्रकार के कारियों में बरतता हुआ मेरे में ही बरतता है क्योंकि मुझे छोड़ कर उसके लिए कोई बचा भी तो नहीं उसका तो सब मिट गया इसलिए वो अब उठता बैठता जो कुछ भी करता है मेरे संकल्प से करता है हे अरजुन जो योगी अपने ही समान संपूर्ण भूतों में सम देखता है अपने जैसा देखता है सुख और दुख भी सब में समान देखता है वो योगी जिसका भेदभाव समाथ हो गया है परमश्रेष्ट माना गया है प्रश्न पूरा हुआ इस पर अरजुन ने प्रश्न किया अरजुन उवाचर योयम योगस्त्वया प्रोक्तह सामेन मधुसूदन एतस्याहम नपश्यामी चंचलत्वात स्थितिम्स्थिराम हे मधुसूदन ये योग जो आप पहले बता आए है जिससे समत्व भाव द्रिष्टी मिलती है मन के चंचल होने से बहुत समय तक इसमें ठैरने वाली स्थिति में मैं अपने को नहीं देखता हे श्री कृष्ण ये मन बड़ा चंचल है प्रमथन स्वभाव वाला है अर्थात दूसरे को मत डालने वाला हठी तथा बलवान है इसलिए इसे वश्मे करना मैं वायू की भाति अति दुश्कर मानता हूं तूफानी हवा और इसको रोकना बराबर है इस पर योगेश्वर श्री कृष्ण कहते हैं श्री भगवान वाच इसकारिये करने के लिए प्रयक्न शील अर्थात महा बाहु अर्जुन नहसंदेह मन चंचल है बड़ी कठिनाई से वश्मे होने वाला है परंतु कौन तेय यह अभ्यास और वैराग्य के द्वारा वश्मे होता है जहां चित्त को लगाना है वहां स्थिर करने के लिए बार बार प्रयक्न का नाम अभ्यास है तथा देखी सुनी विशय वस्तुओं में संसार या स्वरगादी के भोगों में राग अर्थात लगाव का त्याग वईराग्य है श्री क्रिश्न कहते हैं कि मन वश्मे करना कठिन है किन्तु अभ्यास और वईराग्य द्वारा ये वश्मे हो जाता है असन्यतात्मना योगों दुश्प्राप इतिमे मति वश्यात्मना तु यतता शक्यो वाप्तु मुपायत है अर्जुन मन को वश्मे न करने वाले पुरुष के लिए योग प्राप्त होना कठिन है किन्तु स्ववश मन वाले प्रयक्न शील पुरुष के लिए योग सहच है ऐसा मेरा अपना मत है जितना कठिन तु मान बैठा है उतना कठिन नहीं है अता इसे कठिन मान कर छोड़ मत दो प्रयक्न पूरुवक लग कर योग को प्राप्त कर क्योंकि मन वश्मे करने पर ही योग संभव है इस पर अर्जुन ने प्रश्न किया अर्जुन उवाचा अयति श्रद्धयो पेतो योगाच्यलित मानसह अप्राप्ययोगसंसिद्धिम् कामगतिम् कृष्नगच्यति योग करते करते यदि किसी का मन चलायमान हो जाए यद्यपी अभी योग में उसको शद्धा है ही तो ऐसा पुरुष भगवत सिद्धि को प्राप्त नहोंकर किस गति को पाता है कचिन्नो भय विब्रश्टह चिन्ना भ्रमिवनश्यति अप्रतिष्ठो महाबाहो विमूढो ब्रम्हन पति भगवत प्राप्ति के मार्क से विजलित हुआ वो मोहित पुरुष छिन्न भिन्न बादल की भादी दोनों और से नश्ट ब्रश्ट तो नहीं होता छोटी सी बदली आकाश में च्छाए तो वो ना बरस पाती है ना लोट कर मेगों से ही मिल पाती है बल्कि हवा के जोकों से देखते देखते नश्ट प्राय हो जाती है उसी प्रकार शिथिल प्रयत्न वाला कुछ काल तक साधन करके स्थगित करने वाला नश्ट तो नहीं हो जाता वो न आप में प्रवेश कर सका और न भोग ही भोग पाया उसकी कौन सी गती होती है एतन्मे संशयम क्रिष्ण छेत्टुमर हस्य शेषतह त्वदन्य संशयस्यास्य छेत्ता नयुप पद्यते हे श्रीकर्ष्ण मेरे इस संशय को संपूर्णता से मिटाने के लिए आप ही सक्षम है आपके अत्रिक्त दूसरा कोई इस संशय को मिटाने वाला मिलना संभव नहीं है इस पर योगेश्वर श्रीकर्ष्ण ने कहा श्री भगवान वाचा पार्थनै वेहना मुत्र विनाश स्तस्य विद्यते नहीं कल्यान कृत कश्चिद दुर्गतिंतात गच्चती पार्थिव शरीर को ही रत बनाकर लक्ष की और अग्रसर अर्जुन उस पुरुष का ना तो इस लोक में और ना परलोक में ही नाश होता है क्योंकि हेतात उस परम कल्यान कारी नियत कर्म को करने वाला दुर्गति को प्राप्त नहीं होता उसका खोता क्या है प्राप्य पुन्यक्रिता लोका उशित्वा शाश्वती समा शुची नाम श्रीमता गेहि योगब्रश्टो भिजायते मन चलायमान होने से योगब्रश्ट हुआ वो पुरुष पुन्यवानों के लोकों में वासनाओं को भोग कर जिन वासनाओं को लेकर वो योगब्रश्ट हुआ था भगवान उसे थोड़े में सब दिखा सुना देते हैं उन्हें भोग कर वो शुची नाम श्रीमताम शुद्ध आचरण वाले श्रीमान पुरुषों के घर में जन्म लेता है जो शुद्ध आचरण वाले हैं वही श्रीमान है अथवा योगिनामेव कुले भवती धीमताम एतद्धि दुर्ल भतरम लोके जन्म यदीद्रिशम अथवा वहा जन्म न मिलने पर भी स्थिर बुद्धी योगियों के कुल में वो प्रवेश पा जाता है श्रीमानों के घर में पवित्र संसकार बचपन से ही मिलने लगते हैं किन्तु वहाँ जन्म ना हो पाने पर वो योगियों के कुल में घर में नहीं शिश्य परमपरा में प्रवेश पा जाता है। कबीर, तुल्सी, रैदास, वालमी की इत्यादि को शुद्ध आचरण और श्रीमानों का घर नहीं योगियों के कुल में प्रवेश मिला। सद्गुरू के कुल में संसकारों का परिवर्तन भी एक जन्म है। और ऐसा जन्म संसार में नहीं संदेह अतिदुरलब है। योगियों के यहां जन्म का अर्थ उनके शरीर से पुत्र रूप में उत्पन होना नहीं है। ग्रिह त्याग से पूर्व पैदा होने वाले लड़के मोह वश महापुरुष को भी भले ही पिता मानते रहें। किन्तु महापुरुष के लिए घर वालों के नाम पर कोई नहीं होता। जो शिश्य उनकी मर्यादाओं का अनुष्ठान करते हैं। उनका महत्व लड़कों से कई गुना अधिक मानते हैं। वही उनके सच्चे पुत्र है। जो योग के संस्कारों से युक्त नहीं है। उन्हें महापुरुष नहीं अपनाते। पुज्य महाराज जी यदि साधू बनाते तो हजारों विरक्त उनके शिश्य होते। किन्तु उन्होंने किसी को किराया भाड़ा देकर, किसी के घर सूचना भेजकर, पत्र भेजकर, समझा बुझा कर, सबको उनके घर लोटा दिया। बहुत लोग हट करने लगे, तो उन्हें अपशकुन हो, भीतर से मना हो, कि इसमें साधू बनने के एक भी लक्षन नहीं है, इसे रखने में भलाई नहीं है, ये पार नहीं होगा, निराश होकर दो एक ने पहार से गिरकर अपनी जान भी दे दी। किन्तु महराज जी ने उन्हें अपने यहन नहीं रखा, बाद ने पता चलने पर बोले, जानत रहूं के बड़ा विकल है, लेकिन ये सोचते हैं कि सचहूं के मरी जाए, तो रखी लेते, एक ठोपतिता है रहत अउर का हो। ममत्व उनमें भी विकट था, फिर भी नहीं रखा। छे साथ को जिनके लिए आदेश हुआ था, कि आज एक योग ब्रष्ट आ रहा है, जन्म जन्म से भटका हुआ चला आ रहा है। इस नाम और इस रूप का कोई आने वाला है, उसे रखो, ब्रह्म विद्या का उपदेश करो, उसे आगे बढ़ाओ, केवल उनहीं को रखा। आज भी उन में से एक महापुरुष धार कुंडी में बैठे हैं, एक अनसुया में हैं, दो तीन अन्यत्र भी हैं, उन्हें सद्गुरु के कुल में प्रवेश मिला, ऐसे महापुरुषों को पाजाना अतिदुरलब है। तत्रतं बुद्धि सैयोगं, लभते पार्वदेहिकं, यतते चततो भूयह, समसित्धव कुरुनंदना। वहाँ वो पुरुष पहले शरीर में साधन किये हुए, बुद्धि के सैयोग को, अर्थात पूर्व जन के साधन संसकारों को अनायासी प्राप्थ हो जाता है। और हे कुरुनंदन उसके प्रभाव से वो फिर संसिद्धव भगवत प्राप्ति रूपी परमसिद्धि के निमित प्रयक्न करने लगता है। पूर्व अभ्यासे नते नईव, रियते यवशोपि सह, जिग्या सुरपियोगस्य, शब्द ब्रह्माति वर्तते। श्रीमानों के घर विशियों के वश में रहने पर भी वो पूर्व जन्व के अभ्यास से भगवत पत्की और आकर्शित हो जाता है। और योग में शिथिल प्रयतन वाला वो जिग्यासु भी वानी के विशय को पार करके निर्वान पद को पा जाता है। उसकी प्राप्ति का यही तरीका है। कोई एक जन्में पाता भी नहीं। प्रयतनाध्यतमानस्तू योगी संशुद्ध किल्विशह अनेक जन्म संसिध्ध ततो याति परांगतिम। अनेक जन्मों से प्रयतन करने वाला योगी परम सिध्ध को प्राप्त हो जाता है। प्रयतन पूर्वक अभ्यास करने वाला योगी सभी पापों से अच्छी प्रकार शुद्ध होकर परमगति को प्राप्त हो जाता है। प्राप्ति का यही क्रम है। पहले शिथिल प्रयतन से यह योग आरंभ होता है। मन चलाएमान होने पर जन्म लेता है। सद्गुरु के कुल में प्रवेश पाता है। और प्रत्येक जन्म में अभ्यास करते हुए वही पहुच जाता है। जिसका नाम परमगति परमधाम है। योगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा था कि इस योग में बीज का नाश नहीं होता। आप दो कदम चल भर दें। उस साधन का कभी नाश नहीं होता। हर परिस्थिति में रहते हुए पुरुष ऐसा कर सकता है। कारण कि थोड़ा साधन तो परिस्थितियों में घिरने वाला व्यक्ति ही कर पाता है। क्योंकि उसके पास समय नहीं है। आप काले हों, गोरे हों, अथवा कहीं के हों। गीता सब के लिए है। आपके लिए भी है। बशर्ते आप मनुष्य हो। उतकट प्रियतन वाला चाहे जो हो। किन्तु शिठिल प्रियतन वाला ग्रिहस्त ही होता है। गीता ग्रिहस्त विरक्त, शिक्षित अशिक्षित, सर्वसाधारन मनुष्य मात्र के लिए। किसी साधू नामक विचित्र प्राणी के लिए ही नहीं। अंतम योगेश्वर श योपिम तोधिकह कर्मिभ्यष्चाधिको योगी तस्माद योगी भवार्जुन तपस्तियों से योगी श्रेष्थ है ज्ञानियों से भी श्रेष्थ माना गया है कर्मियों से भी योगी श्रेष्थ है इसलिए अर्जुन तु योगी बन तपस्वी अभी योग को ढालने में प्रयतनशील है कर्मी केवल कर्म जानकर करताबर है ये गिर भी सकते हैं क्योंकि न इन दोनों में समरपड़ है और न अपना हानी लाब देखने की क्षमता किन्तु ग्यानी योग की परिस्थितियों को जानता है अपनी शक्ती समझता है उसकी जिम्मेदारी उसी पर है और निश्काम कर्म योगी तो इश्ट के ऊपर अपने को फेक चुका है वो इश्ट समालेगा परम कल्यार के पत पर ये दोनों ठीक चलते है किन्तु जिसका भार वो इश्ट समालता है वो इन सब में श्रेष्ट है क्योंकि प्रभु ने उसे ग्रहण कर लिया है उसका हानि लाब वो प्रभु देखता है इसलिए योगी श्रेष्ट है इसलिए अर्जुन तू योगी बन समरपण के साथ योग का आचरण कर योगी श्रेष्ट है किन्तु उनसे भी वो योगी सर्वश्रेष्ट है जो अंतरात्मा से लगता है इसी पर कहते हैं संपूर्ण मिश्काम कर्म योगियों में भी जो शद्धा विभोर होकर अंतरात्मा से अंतर्चिंतन से मुझे निरंतर भशता है वो योगी मुझे परमश्रेष्ट मान्य है भजन दिखावे या प्रदर्शन की वस्तो नहीं है इससे समाज भले ही अनुकूल हो किन्तु प्र अंतर करण के ऊपर है निशकर्ष इस अध्याय के आरंब में योगेश्वर श्रीकृष्ण ने कहा कि फल के आश्रे से रहित होकर जो कारियम कर्म अर्थात करने योगिय प्रक्रिया विशेश का अचरण करता है वही सन्यासी है और उसी कर्म को करने वाला ही योगी है केवल क्रियाओं अत्वा अगनी को त्यागने वाला योगी अत्वा सन्यासी नहीं होता संकल्पों का त्याक किये बिना कोई भी पुरुष सन्यासी अत्वा योगी नहीं होता हम संकल्प नहीं करते ऐसा कह देने मात्र से संकल्प पिंड नहीं छोड़ते योग में आरूड होने क की इच्छा वाले पुरुष को चाहिए कि कारियम कर्म करे और करते करते योगारूड हो जाने पर सर्व संकल्पों का अभाव होता है इसके पुर्व नहीं सर्व संकल्पों का अभाव ही सन्यास है। योगेशवर ने पुनह बताया के आत्मा अधोगती में जाता है और उसका उध्धार भी होता है। जिस पुरुष दवारा मन सहित इंद्रिया जीत ली गई हैं उसका आत्मा उसके लिए मित्र बनकर मित्रता में बरतता है तथा परम कल्याण करने वाला होता है। जिसके द्वारा ये नहीं जीती गई, उसके लिए उसी का आत्मा शत्रु बनकर शत्रुता में बरदता है, यातनाओं का कारण बनता है। अतह मनुष को चाहिए कि अपने आत्मा को अधोगती में न पहुँचा ले, अपने द्वारा अपनी आत्मा का उद्धार करे। उन्होंने प्राप्ति वाले योगी की रहनी बताई। यग्य स्थली, बैठने का आसन तथा बैठने के तरीके पर उन्होंने कहा के स्थान, एकांत और स्वच्छ हो। वस्त्र, म्रिग चर्म, अथ्वा कुष की चटाई में से कोई एक आसन हो। कर्म के अनुरूप चेश्टा, युक्ताहार, विहार, सोने जागने के सैयम पर उन्होंने बल दिया। योगी के निरुद्ध चित्त की उपमा उन्होंने वायु रहित स्थान ने दीपक की अकंपित लौ से दी। और इस प्रकार उस निरुद्ध चित्त का भी जब विलय हो जाता है। उस समय वह योग की पराकाष्ठा अनंत आनंद को प्राप्त होता है। संसार के सैयोग वियोग से रहित अनंत सुक का नाम योग है। योग का अर्थ है उससे मिलन। जो योगी इसमें प्रवेश पा जाता है वह संपूर्ण भूतों में समदृष्टी वाला हो जाता है। जैसे अपनी आत्मा वैसे ही सबकी आत्मा को देखता है। वह परंपरा काष्ठा की शान्ति को प्राप्त होता है। अतय योग आवश्यक है। मन जहां जहां जाए वहां वहां से घसीट कर बारंबार इसका निरोध करना चाहिए। श्री कृष्ठा ने स्वीकार किया कि मन बड़ी कठिनाई से वश में होने वाला है। लिकिन होता है। यह अभ्यास और वैराग्यत वारा वश में हो जाता है। शिथिल प्रैतनवाला व्यक्ति भी अनेक जन्म के अभ्यास से वहीं पहुँच जाता है। जिसका नाम परमगति अत्वा परमधाम है। तपस्वियों, ज्ञानमार्गियों तथा केवल कर्मियों से योगी श्रेष्ट है। इसलिए अरजुन तू योगी बन। समरपण के साथ अंतर मन से योग का आचरण कर। प्रस्तुत अध्याय में, योगेश्वर श्री कृष्ट ने प्रमुख रूप से योग की प्राप्ति के लिए अभ्यास पर बल दिया है। अतहं, ओम तत्सिदिति, श्रीमध भगवद गीता सूप निशत्सु, ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे, श्री कृष्ण अर गीता के भाष्य यथार्थ गीता का छठा अध्याय पूर्ण होता है। हर्योम तत्सक। झाला गीता सूप जड़ा जिए अब योगवद बल दियार्ण हो यद्याय विए बलगवद निए मॉद के लिए जड़ आवद दिया दिए है।